हाँ तो दोस्तों एक और नई वीडियो लिखे आज चुका हूँ मैं आप से अभी के सामने आपके अपनी चैनल ट्रीकी मैन पर तो गाईस आज इस वीडियो में हम लोग एक ऐसे फ्री लेंस स्टूनेंट से बात करने वाले हैं इन्होंने 5 साल फ्री लेंसिंग के फिल्ड को दिया उसके बाद अभी इन्होंने सीनियर अशुषेट डाटा साइंटिस्ट की जॉब ग्रैप किये एक MNC बेस्ट कंपनी में और अभी इन्हें पर्मानेंट वर्क फ्रों मॉम जॉब मिली है तो क्या इनका experience था, क्या-क्या इन्होंने skill सीकी, कैसे इन्होंने अपना career change किया आप लोग कैसे कर सकते हो, सब को जासे वीडियो में हम लोग discuss करने वाले हैं अगर आप लोग को इस वीडियो अच्छी लगे, एक like जरू करिएगा, अपने दोस्तों में इस वीडियो को share भी करिएगा तो guys, जैसे कि मैंने आप लोग को बता है, शुभम मेरे साथ है आज, जिनसे हम जानने वाले हैं उनका कैसा experience रहा है, data science के field में, क्या-क्या उन्होंने difficulties face की है तो सबसे पहले हम शुभम का welcome करना चाहेंगे, जिन्होंने इतने short notice पे इस interview के ले basically ready हुए है तो सबसे पहले शुभम हम आपका एक छोटा सा introduction जानना चाहेंगे, आप कहां से belong करते हो, कौन सी आपनी degree complete किया और इस टाइम पे कौन सी job आप कर रहे हो तो मैं उधायपुर से belong करता हूँ और मैंने अपना architecture की degree की है पुने से और अब भी currently मैं काम कर रहा हूँ Southernland के अंदर as a senior associate और उसके अंदर मेरा day-to-day task है data scientist का job आपने कौन सी degree complete की थी? मैंने architecture के degree complete की थी जिसको bachelor of architecture बुल जाता है ठीक है so basically सबसे पहले question तो हम यही पूछना चाहेंगे की जैसे bachelor of architecture के degree आपने complete की और इस time के आप job कर रहे हो data science की तो आपका interest कैसे बना आपका basically first reason हम लोग क्या कह सकते हैं कि data science की field में जाने का आपने career change करने का क्यों सोचा basically basically for a growth career growth कहीं से निकल के कहीं तक पहुंचने के लिए आपको career growth की जरूद होती है तो उसी के लिए इसी के regarding मैंने switch किया है from architecture to data scientist so जैसे आपने मुझे बताया कि आपने पहले आपने ये degree कब complete की थी मैंने ये degree 2017 के अंदर 2017 से अभी चल रहा 2022 आपकी 2022 में अभी job लगी है तो इन 5 साल में आपने basically क्या किया इस जो ये gap हम कह सकते है इस time पे आप क्या गह रहे थे इस 5 साल को gap नहीं बोल सकते actually basically इसके अंदर में काम ही कर रहा था उसके अंदर मेरे interiors and exteriors के काम थे तो कुछ interiors की प्रोजेक्स की है मैंने कुछ exteriors की प्रोजेक्स की प्रोजेक्स की है को फुल-on प्रोजेक्स भी किये हैं from scratch to even to interior as well मतलब आपने यह चार्प से पांच साल मतलब interior designing में ही आपका इंटरस था उसके बाद आभी आपने जैसे देखा कि दीरे दीरे टेंडिंग skills आ रही है growth पर किसी को चाहिए तो आपने उस हिसाब से data science की field में सोचा कि हमें career बनाना चाहिए है ना बिल्कुल so अभी आप कौन सी company में एक बार मुझे नाम पताना चाहोगे कौन सी company में भी आप job करें और क्या role है आपका वहाँ पे basically मैं अभी Sutherland के अंदर काम कर रहा हूं और वहाँ पे मेरा job role है senior associate का senior associate data scientist हो okay so basically एक चीज़ और कि जैसे अभी एक craze चला हुआ है youth में कि work from home करना है या फिर हमें office में जा के काम करना है तो अभी आपके role में आप work from home कर रहे हो या फिर आप office में जा रहे हो daily business पे मुझे basically work from home मिला है और like it depends अगर company to company अगर कोई company चाहाए कि उसको work from office ही कराना है तो like वहाँ पे possible है कहीं जगे hybrid भी चल रहा है जहां पे हफते में दो या तीन जाना होता है और कहीं permanent home भी चल रहा है जहां पे जैसे कि मेरा चल रहा है वो permanent home मतलब permanent work from home की job आपको offer हुई है as a data center senior associate तो मतलब काफी अच्छा job roll हम इसे कह सकते हैं जिसमें आपको घर बैठके ही basically काम करना है अच्छा घर बैठके आप काम कर रहे है तो of course आपको laptop वेगरा की जोही ज़रुत पढ़ने वाली है तो वहाँ पे company की तरफ से क्या option दिया ज data होता है और वो confidential information के लिए उनको अपना laptop ship करना पड़ता है तो वह अभी आना बाकी है या वो company प्रोइट करें तो मतलब आपको full option दिया जा रहा है घर बैठके अच्छा से काम करने का laptop वेगरा भी company ही दे रही है तो मतलब और आपने company भी बताई जैसे MNC company में आपका selection यहां पर एक चीस हम पुछना चाहेंगे काफी बच्चों के questions रहते है मझे जैसे आपने अपनी degree change की जैसे आपने architecture से data science के field में select किया तो क्या क्या मतलब आपको कोई ऐसी difficulty face हुई कि मतलब आपको लगाओ कि नहीं यार मेरा ये decision सही नहीं है या फिर कुछ ऐसी difficulties जैसे बह वहां पर अगर मैं बोलना चाहूंगा कि इसके अंदर और भी थोड़ी सी चीज़े और होती है जैसे सिर्फ python नहीं sequel भी होता है और अगर आपको coding इतनी नहीं वह difficulty हो रही है उसके अंदर एक data analyst भी होता है वह भी इसी से correlated field है जैसके अंदर usually power BI का rule आता है वह usually basically excel जो सबने चलाया होगा उसके according ही काम करता है उसे थोड़ा सा advanced software है तो power BI और excel and like sequel इन तीनों को मिला कि भी एक और इसी के इसी के रिल होता है उसे data analyst भी बूलते है तो वहां पर भी बहुत अच्छा स्कूप है और as a data scientist आपको python है या our language है तो इसमें से basically python language is something कुछ आना ही चाहिए तो वह आप सीख सकते हो ऐसा नहीं कि मतलब मुझे पहले से आता तो start किया उसके बाद से आप daily practice करो तो it's like easy language okay so basically start करना आप जितना हम easy बोल देते हैं easy language बट उतना easy तो नहीं रहता है तो जिससे आपने start किया उस टाइम पर मतलब आपने पढ़ना कहां से start किया क्योंकि आपके field काफी different थी आपने of course research भी कियोगी कैसे research की कहां पर की क्योंकि आज के time पर हम देखेंगी तो बहुत सार free courses available है YouTube पे भी different different website even हमारे चैनल पर भी हजारों free courses में provide करता हूं तो आपने उस टेम पर क्या किया आपके case में मैंने मेरे case के अंदर थोड़ा सा background research किया था कि क्या कौन इसके अंदर करवा रहा है इसके अंदर particularly job assistance भी दे रहे तो पहले YouTube से भी काफी चीज़े निकाली मैंने Google भी किया तो यह सब चीज़े करने के बाद में मुझे odin school के बारे में पता चला था तो वहां से मैंने inquiry की कि क्या होता है क्या procedure है join करने का कैसे क्या सारी चीज़े चलेगी and कैसे course कराया जाएगा देन उसके बाद क्या job assistance है each and everything I have asked them and उस सब के बाद में मुझे यह सब चीज़े अच्छी लगी कि जो उन्होंने बताया था उनका curriculum वगेरा each and everything तो उसके regarding सब कुछ added था उसके अंदर स सारे skills soft skills as well और job assistance as well तो उन तीनों को देखते वे मैंने फिर उस पे switch करने का try किया and like फिर मैंने वो join किया ठीक है तो जैसे आपने बता है ओडिन स्कूल से आपने complete preparation की है इस program के लिए इस job के लिए basically तो जैसे आपका ये जो course था वो online था या फिर आपको offline किसी city में state में जाके पटना पड़ता था इसको सीखने के लिए basically वो completely online था तो basically Saturday Sunday उसकी classes होती था कि most of the people की उस time पे weekends ही होत एगा और उस time पे usually चार से आंट गंडी ही classes होती है ठीक है मतलब Saturday Sunday और अगर extra classes होती है तो वो आपको weekday के अंदर होती है सान बज़े के बाद में के मतलब सभी के लिए comfortable है टाइबिंग के साब से जो students हैं वो भी अपना time manage कर सकते हैं इस program में तो यहां पर जैसे इस program में आपनी इंडॉल किया तो इंडॉल कैसे किया मतलब online ही platform पे जाके या फिर आपको किसी ने suggestion वगरा दिया था जैसे हमने पहले इंटरू लिया था उ okay okay so और एक चीज़ और जैसे हम किसी भी कोर्स में इंडॉल कर लेते हैं उसके बाद हम जैसे पढ़ते जाते हैं धीरे धीरे पढ़ते ताइम हमें पता चलता है कि इसमें यह issue है या फिर डिफिकल्टी है यह problem है इस course में इस program में तो आपको ऐसी कोई मतलब difficulty face हुई इस program मे जो मतलब genuinely आप audience को बताना चाहोगे तो देखो अगर आप coding करते हो तो error तो आएंगी ठीक है उसके अंदर आपको google करना पड़ेगा थोड़ा साथ आपको खुद को भी try करना पड़ेगा और जब पूरा solution नहीं कोई solution उस पर नहीं मिल रहा है कहीं से कोई कोई ऐसे अलग से problem अगए तो एक elements होता है हमारे आप तो वहां पर आप अपना जो problem है वहाप copy paste करके with screenshot और वहां पर पोस्ट कर दो उसी के बहाफ पर आपको within half an hour और one hour आपको reply मिल जाएगा तो उसके अंदर वह आपको even mail भी आ जाएगा उसका कि इस जगे पर यह सारी चीज़े आपको जो आपको तो वहां पर और एक चीज़ और जैसे market में आपने भी बताया बहुत सारे online courses हैं बहुत सारी content resources available हैं तो उन courses में जैसे आपको पढ़ा तो सब कोई देता है बट जोब पर दिक्कत आती है मतलब सिखा तो हम YouTube से भी लेंगे बट जोब में थोड़ी सी issues होते हैं जोब आपके अंदर उसमें आपका internal tests होते हैं तो अगर आप internal tests होते हैं उसको आप clear करना होता है वो आप clear कर दो उसके बाद में like mails आते हैं उनी की तरफ से के particular इस जगे पर है तो वहां पर आपका consent लेते हैं आपका consent लेने के बाद वह वापस company में जाता है फिर company से सारी चीज़े shortlist होके आपको interview के लिए opportunity मिलती है इसके बाद में आप इंटर्व्यू में आप बैठो और उसके रिगार्डिंग भी यह लोग assistance प्रोवाइड करते रहेंगे फिर उसके बाद में आप इंटर्व्यू वहां पे दो इंटर्व्यू क्रैक होने के बाद में like you are good to go कोई ऐसी limitation भी है कि मतलब आपका किसी company में interview हुआ और आपको job भी करनी है मतलब package कम मिल रहा है तब भी मतलब ऐसा कुछ भी होता है या फिर आपकी interview time to time schedule कराये जाते या फिर कभी-कभी ऐसा होता नहीं courses में एक-दो interview कराये उसके बाद क्या देते हैं नहीं बस हो गया job लेनिया तो ले लो ऐसा कुछ भी आपने फिल किया मतलब आइसा कुछ नहीं face किया मैंने like जो अभी मैंने current job है वो मेरा second interview था first week मैंने दिया था उसके बाद में फिर second time फिर से बूसरी opportunity आई थी तो ये भी आपको मतलब basically कितना time लगा इस चीज़ के लिए basically around six months से थोड़ा ज्यादा six month to eight month interview में कितना time लगा आपके interview में basically आप interview particular round के बारे में पूछ रहे हो या फिर किस के बारे में मतलब जैसे आपका course खतम हुआ, course खतम होने के बाद आपको मतलब interview schedule कराने में इस process में course खतम होने के बाद कितना time आपको लगा मतलब job तक जाने के लिए course खतम होने के बाद में वो depend करता है कि आप internal interviews का clear कर लेते हो आप internal interviews clear करोगे तो उसके just back to back आपको then job opportunities मिलती जाएगी okay मतलब audience school पहले internal interviews करवाता है आपके ताकि आप prepare हो जाओ अच्छा से मतलब जो official आपका interview है वो अच्छा से आप crack कर पाओ ठीक है ये भी अच्छा ही option हम इसे कह सकते हैं तो यहां पर इस program के लिए कोई join करना चाहते है तो वो आपका suggestion है online ही वैसे मतलब आप उस हिसाब से क्या सोचते हो कि किसी को online जाना चाहिए या फिर offline जाना चाहिए क्योंकि आज कर दीरे दीरे चीज़े एक बार तो online का यहां से आप अपने time के साब से उस time पर free time निकाल के आप कहीं और जहां पर से course deliver हो रहा है वहां से आप वो चीज़ ग्रैब कर सकते हो तो और प्लस even recording भी होती उसकी ऐसा नहीं कि सिर अपने live interview attend live classes attend कर ली और फिर वो चाहरा गया वह live classes record होती है और वो available होती है तो अगर आ आप वहां पर offline जाओगे तो वो see time पर available है और then it's gone ठीक है so guys जैसे अगर किसी को interest audience school में तो मैं उसका link तो video description में देने वाला हूं आप लोग को आप check out कर सकते हो बाकी हमें बहुत कुछ जानने का मोगा मिला इस program के बारे में शुबम के बारे में उन्होंने कैसे अपनी field change क एक last question रहेगा हमारी audience के लिए आप कोई ऐसे tip and trick देना चाहोगे जो कि beginning level के देखो इस time पर हमारी most of the audience या फाइनल यर में है या फिर graduate वाले student है वहां पर या फिर जो third year second year में भी बच्चे हैं वो अभी से क्या करना start करें या फिर कैसे और even आपकी LinkedIn ID भी होगी ना हां तो वह मैं LinkedIn ID भी शुबं की आपके साथ शियर कर दूँगा वहां से भी आप connect कर सकते हो इवन अगर शुबं से connect करना चाहो बाकि आप यहां पर वीडियो में last में कोई suggestion देना चाहोगे students को जो यह वीडियो देख रहे है उसके अंदर ना कोई trick तो आप मैं किसी को नही करती है तो आपको प्रैक्टिस तो करनी ही पड़ेगी डेली अटलीस अगर आप वन आउर भी निकालते हैं एक पर्टिकुलर कोडिंग के लिए किसी भी किसी भी लैंग्विज को लेके तो वहां पर आपको बहुत एजी हो जाएगा उसके बाद में कोई भी मॉडियो चला में कम होका मिलाओगा बागी आप लोग के कोई भी डाउट से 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 रिलेटेड कमेंट बॉक्स में आप लोग बता सकते हो आई विल ट्राई कि सुभम से बात करके आपके रिप्लाई कर सकूं और इस सेशन को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं आने वाले टाइम में और 20 टा आने पर आने कामै ने सकते हैं और 20 टाई कि बता सकावास